नरेंद्र मोदी jalenski जो Ukrain के राष्ट्रपति हैं उनके साथ में, और ये तस्वीरें भी बेहद महत्वपूर्ण हैं जिस तरह से एक सहायता दी गई है और भीष्म कोर जो दिया गया है gift from India to the Republic of Ukraine.
ने अपनी फॉरेन पॉलिसी इस तरह से बनाई हुई है, इस तरह से मेंटेन की हुई है कि वो रशिया के साथ भी ताल्लुकात रखे हुए हैं और Ukrain का विजिट कर रहे हैं। रशिया गए हैं तो Ukrain भी चाह रहे हैं ताकि Ukrain वालों को बुरा ना लग जाए। उनके साथ डॉक्टर जयशंकर भी मौजूद हैं।
Ukrain के थे वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिलने के लिए बेहद उत्साहित नजर आए और खास बात यह है कि ये बच्चे हिंदी सीख रहे हैं।
Ukrain के इंडियंस हैं जिन्होंने कहा है और वो बहुत खुश हैं कि pm Modi जो हैं वो Ukrain आ रहे हैं और Ukrain के अंदर अब इंडियंस की भी सुनी जाएगी। और ये भी उन्होंने कहा है कि मोदी जहां आता है अपने कदम रखता है वहां बिल्कुल आ, हर चीज़ नॉर्मल हो जाती है और खुशियां ही खुशियां बढ़ जाती हैं।
नहीं। सेकुलर इंडिया, हाँ, और सेकुलर इंडिया का बेस ख़त्म हो रहा है, अब एक हिंदू इंडिया बन रहा है।
इस वक्त भारत के बारे में बात ये कही जा रही है कि Bharat is walking on a tight diplomatic rope के ऊपर चल रहा है।
Ukrain को जो gift दिया है, जो मोदी साहब gift लेकर गए हैं Ukrain के जंग ज़दा लोगों के लिए, ट्रक के ट्रक वहां पर मौजूद थे जो नरेंद्र मोदी की तरफ से व्लादिमीर jalenski को दिए गए।
नरेंद्र मोदी साहब जो हैं, he is one of the rare international leaders जो Ukrain भी जा सकते हैं और रशिया भी जा सकते हैं। ठीक है जी, ये बड़ी बात है। अमूमन ये मुमकिन नहीं होता आ, कि दोनों तरफ आप जा सकते हैं, लेकिन समहाउ जिसे कह रहे हैं ना कि वो जा रहे हैं और ये चीज़ सारी बात है आ, एक एक आपको एक्सेस देती है। ठीक है, इंडियन डिप्लोमेसी ये कहती है कि we do not work in either और, मतलब ये नहीं है कि हम इससे ताल्लुक और इससे ताल्लुक है, नहीं, हम ऐसे नहीं करते, we go with all. ठीक है जी, सो एक चीज़ तो है कि यूक्रेनियन लीडर भी फ़ोन करते रहे नरेंद्र मोदी को और रशियन लीडर से भी बात होती रही है। आ, ये चीज़ें जो है they are there, but obviously क्या इसकी सिग्निफिकेंस है, क्या हो सकता है। अभी जब टॉक्स हो रही हैं jalenski साहब की और मोदी साहब की, फाइनल कम्युनिके से पता चलेगा कि क्या होने वाला है। आ, लेकिन जितने भी वेस्टर्न कैपिटल्स हैं वो बड़े खुश हैं इस हवाले से। और ये जो इंडिया की मशहूर नॉन अलाइनमेंट अप्रोच है जियो पॉलिटिक्स में, अभी तक तो इंडिया को इसने बहुत फ़ायदे दिए हैं। मैं I wish कि पाकिस्तान नॉन अलाइंड रहता तो आज हम भी ना लड़ रहे होते, ना झगड़ रहे होते, ना कुछ कर रहे होते। मैं एक इंडिया की इस बात को लिंक करूंगा एक अमेरिकन पॉलिटिक्स के साथ भी, और एक इंडिविजुअल को भी फिट आती है। वो कैसे कि जब भी आप ज़िंदगी में एक नई मंजिल स्टार्ट करते हैं, इंडिया और पाकिस्तान ने 1947 में अपनी नई मंजिलों का आगाज़ किया। पाकिस्तान शुरू में ही जंगों में पड़ गया, 48, 65, 71, cold war, Afghanistan war, Kargil war, war and terror, मतलब जंगें ही तो हैं। अब तो पाकिस्तान में कई लोग तंज करते हैं पाकिस्तान की हुकूमत के ऊपर कि एक जंग का सवाल है बाबा, एक जंग, मतलब ये कि अगर एक जंग करेंगे तो पाकिस्तान के हालात दोबारा बेहतर हो जाएंगे, कोई ऐसा मसला नहीं है, लेकिन उसमें जानी माली नुकसान और सारा कुछ होता है। लेकिन इंडिया ने क्या किया, इंडिया ने किसी जंग का हिस्सा नहीं बना, नॉन अलाइंड अप्रोच रही, अपने आप को उसने मशहूर कर, the word non aligned alignment जो है that is tagged with India, India के साथ टैग हो गया हुआ। लोग कहते हैं हाँ जी वो टैग, वो they are, they are like this. So ये जो चीज़ है कि आज जो जुमे को वो पहुंच रहे हैं, ठीक है, वो कह रहे हैं कि जी हम तो नॉन अलाइंड। और मैं एक बात बताऊं, मैं आपको पहले बता सकता हूं कि नरेंद्र मोदी का क्या मैसेज होगा। नरेंद्र मोदी ये बात करेगा कि देखो हम नॉन अलाइनमेंट के बिलीवर हैं, हम अमन जंग के ख़िलाफ़ हैं, रशिया के बारे में भी कोई बात नहीं करेंगे, ठीक है। और हाँ, जो लोग मारे गए हैं उनके हक़ में वो बात करेंगे कि जो गैर, गैर ज़रूरी ब्लड शेड है ये नहीं होना चाहिए, ठीक है जी। अ, अब ये जो चीज़ है इसको देखते हैं, अ, लेकिन अ, असल में मसला ये था कि जितने भी वेस्टर्न ममालिक हैं ना, वो समझते हैं कि now India owes us back, ये है वो माइंडसेट। अमेरिकन्स और बहुत सारे पर्टिकुलरली अमेरिकन माइंडसेट ये है कि the India owes us back, India हमें ओ करता है जो हम उसको दे रहे हैं स्टेटस, जो हमने इंडिया का स्टेटस उठा दिया है, India should pay us back, and that paying us back is listening us to our global strategic ambitions को सुने कि हम क्या कहते हैं। चाइना पे तुम नहीं कर रहे हैं वो तुम्हारा डायरेक्ट मसला है, ठीक है, लेकिन ऑन Ukrain जो है वो uh, या बाकी जो रशिया पे हमारी बात सुनी जाए। अब फॉर एग्जांपल रिसेंटली आपको याद होगा कि चाइना ने इंडियन और बहुत सारे जो बाकी ममालिक के बॉर्डर पे कोई विलेजेस बनाए हैं, लेकिन इंडियंस खामोश थे। अमेरिकन्स ने थ्रू प्राइवेट सेक्टर खबरें निकलवा के जो जोग्राफिक जो पिक्चर्स थी, मैप्स दोनों साइड के निकलवा के न्यूयॉर्क टाइम्स से स्टोरी छपवाई, एंड that was basically उन्होंने इंडिया के अंदर डिबेट शुरू करवा दी। देखें न्यूयॉर्क टाइम्स जो है वो क्यों करके प्लैनेट लैब्स ऑस्ट्रेलिया या किसी और अदारे से, ठीक है, तस्वीरें लेगा।
उसको क्या मिल रहा है इससे? ठीक है, न्यूयॉर्क टाइम्स बड़ी अखबार है, उसके पास ज़्यादा फंड्स हैं, मैं ये नहीं कहता, लेकिन नॉर्मली आप ऐसे करते हैं कि आप ऐसी चीज़ें बाहर लेके आते हैं जिससे आपको ये खदशा होता है या आप फील ये करते हैं कि इससे डिबेट ट्रिगर हो सकती है किसी मुल्क के अंदर। सो बेसिकली तो इंडिया के अंदर एक डिबेट ट्रिगर करने की कोशिश की, लेकिन वो डिबेट ट्रिगर हुई नहीं है, क्योंकि सारे का सारा media is pro Modi largely, ठीक है। सोशल मीडिया भी तकरीबन ऐसे ही है, ऑपोजिशन की लंबी चौड़ी वहाँ पे एक वो जिसे कहते हैं ना आ, सुनी नहीं जाती। ये वर्ड बोले गए थे कि दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी का लीडर वर्ल्ड की दुनिया की सबसे ब्लडी जो क्रिमिनल है उससे जफीर लगा रहा है, ये jalenski के वर्ड है, ठीक है जी। अच्छा, वैसे अगर इसको थोड़ा।
नमस्कार दोस्तों, आपका Fast Knowledge Facts पे स्वागत है। दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक दिवसीय दौरे पर Ukrain पहुंचे। इस दौरान उनकी राष्ट्रपति jalenski से मुलाकात भी हुई। इस मीटिंग के दौरान दोनों राष्ट्र अध्यक्ष बड़े ही आत्मीयता से मिले। pm Modi ने कीव में रह रहे भारतीयों से भी मुलाकात की। यह ऐसे समय में गए हैं जब दोनों देशों के बीच युद्ध चल रहा है। जैसा कि आप जानते हैं कि रूस और Ukrain काफी सालों से जंग कर रहे हैं। भारत ने रूस Ukrain के बीच जंग रोकने और शांति की अपील भी की है। यही नहीं, pm Modi Ukrain दौरे पर वहां के राष्ट्रपति jalenski को खास gift भी दिया है। प्रधानमंत्री ने इस यात्रा के दौरान Ukrain के राष्ट्रपति को भीष्म क्यूब पेश किया है। भीष्म क्यूब एक पोर्टेबल मोबाइल अस्पताल की तरह है, जिसे आपदा प्रबंधन और इमरजेंसी मेडिकल के लिए डिजाइन किया गया है। दोस्तों, भारत ही एकमात्र ऐसा देश है जो रूस और Ukrain दोनों से अच्छे संबंध बनाए हुए है।